कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा को झारखंड में सफल बनाने को लेकर कांग्रेसी कार्यकर्ता की बैठक आज साहिबगंज जिला के बरहरवा प्रखंड के काजू बागान में की गई,
जिसमें कांग्रेस विधायक दल के नेता और झारखंड सरकार में मंत्री आलमगीर आलम ने राहुल गांधी के पाकुड़ आगमन को लेकर तैयारियों का जायजा लिया। 14 जनवरी से मणिपुर से हुई शुरू राहुल गांधी की यात्रा इस बार झारखंड में भी 8 दिनों तक होनी है, जिसकी शुरुआत झारखंड के पाकुड़ विधानसभा से की जाएगी। मंत्री आलमगीर आलम इस यात्रा को यादगार बनाने को लेकर इसकी तैयारी शुरू कर दी है। कार्यकर्ताओं में कार्यक्रम को लेकर जोश भरा जा रहा है। मंत्री आलमगीर आलम ने कहा कि कांग्रेस नेता राहुल गांधी इस बार झारखंड में भी यात्रा करेंगे और इसकी शुरुआत पाकुड़ से होने जा रही है। उन्होंने कहा कि यह कार्यक्रम ऐतिहासिक होगा।
14 तारीख से मणिपुर से 80 किलोमीटर, इम्फाल से 80 किलोमीटर दूर में राहुल जी का भारत जोड़ो न्याय यात्रा का शुरुआत होगा। उसी तरह पूरब से पश्चिम तक बॉम्बे में जाकर खत्म होगा और यह यात्रा का शुरुआत हो चुका है। पहले यात्रा आसाम से उधर से अभी नागालैंड में आज चल रहा है और उसे करते करते आसाम आएंगे, आसाम से सिलीगुड़ी आएंगे, सिलीगुड़ी से बंगाल, बिहार को टच करते हुए बंगाल होकर मुर्शिदाबाद होकर आने की संभावना है। मैंने विगत दिनों में उनके साथ यात्रा में 2 दिन रहने का हमें मौका मिला है। हजारों हजार लाखों लोगों का समावेश हुआ करता था और हमारे यहाँ जो हमारे वर्कर्स से लेकर हमारे तमाम नेताओं ने ये भावना रखते थे कि इच्छा जाहिर किया था कि झारखंड से भी यात्रा हो और उन्होंने ऐलान भी किया कि हम लगभग 15 स्टेट का दौरा हम करेंगे, उसमें झारखंड। तो जब उनका अभी रूटीन चार्ट हम लोग को मिला नहीं है, हमें लगता है कि 2-3 दिन के अंदर हमें रूटीन चार्ट मिल जाएगा। और हर साल एक बार हम लोग वर्कर से इसी महीना में बैठते हैं, वर्कर के साथ बैठना भी हो जाएगा। और राहुल गांधी यहाँ जब प्रवेश करे, जो शान शौकत हमारे वर्कर्स यहाँ के कांग्रेस के लोगों ने दिखाया वो बरकरार रहे और हर बार कुछ ना कुछ हम जो है रिकॉर्ड को तोड़ते रहे।
प्रातः दर्पण न्यूज के लिए साहिबगंज झारखंड से अरविंद कुमार की रिपोर्ट।